नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO Ajay astro money Guru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 21 दिसंबर सन 2021। आज के इस विशेष एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं एग्रो कमोडिटीज़ में क्या संभावना होगी, share bazaar में क्या रह सकती है हलचल। गौरतलब है हमारे पिछले एपिसोड में हमने निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऊपर जो आपको नजरिया दिया था, फंडामेंटल एनालिसिस और फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी के संयुक्त संयुक्त प्रयासों से वो अक्षर सत्य साबित हुआ और सोमवार को यानी कल ज़बरदस्त गिरावट भारतीय एवं अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में देखी गई। भारतीय रुपया की चाल भी सटीकता से विश्लेषण किया गया, जो तक जो कि सत्य साबित हुई। इसके अतिरिक्त कच्चे तेल में आपको अग्रिम हमने भविष्यवाणी दी थी, विश्लेषण दिया था, उसके अंदर भी कल ज़बरदस्त गिरावट लगभग चार प्रतिशत की बड़ी गिरावट दर्ज हुई। उम्मीद है कि सभी दर्शक बंधुओं ने इसका भरपूर लाभ उठाया होगा। भारतीय ज्योतिष संभवतः विश्व की सबसे पुरानी टेस्टेड फार्मूले है, जो कि सदियों तक भारत को विश्व में अग्रणीय स्थान बना के रखा। भारत सोने की चिड़िया के रूप में जाना जाता था। अपने पूर्वानुमान, अपने ज्ञान, अपने विज्ञान एवं अपनी संस्कृति की वजह से, और यही वजह है कि सदियों से फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी का डंका पूरे भारतवर्ष में बजता था। अपितु पूरे विश्व में इस विद्या को सीखने के लिए देश विदेश से विभिन्न विदेशों से भी छात्र पढ़ने आया करते थे। दोस्तों, इसका लेकिन विदेशी आक्रमणकारियों के लगातार हमले और हमारे ज्ञान विज्ञान और संस्कृति को लगातार नष्ट करने का प्रयास विदेशी आक्रमणकारियों ने लगातार सदियों से किया। उसका नतीजा ये निकला कि भारत के ज्ञान विज्ञान में हम पिछड़ते चले गए। पिछले पच्चीस सौ पच्चीस वर्षों से लगातार हम इस प्रयास में लगे हुए हैं कि भारत के इस ज्ञान विज्ञान को पुनः जीवित किया जाए। देश के विभिन्न हिस्सों से जानकारियाँ, विश्लेषण, ग्रंथ इकट्ठा किए जाए और इसको पुनर्जीवित किया जाए। इसी प्रयासों का नतीजा है कि हम लगभग हर रोज़ आप तक अपनी बात पहुंचाते हैं, जो कि सत्य साबित होती है। आज हम चर्चा करेंगे उससे पहले आज की ग्रह स्थिति। मंगल और केतु वृश्चिक राशि में है, सूर्य और बुध धनु राशि में, गुरु कुंभ राशि के अंदर है और चंद्रमा मिथुन राशि में विचरण कर रहे हैं। गौरतलब है कि आज चंद्रमा मिथुन से कर्क राशि के अंदर परिवर्तन कर जाएंगे रात्रिकालीन। सबसे पहले एग्रो कमोडिटीज़ में क्या संभावनाएं बन सकती हैं? सोयाबीन, sarson, चना, गेहूं, बासमती चावल और मूंग जैसी अहम कमोडिटीज़ के ऊपर भारत सरकार ने के आदेश और निर्देशानुसार सेबी ने एनसीडीएक्स के ऊपर वायदे कारोबार में रोक लगा दी है। इसका प्रमुख कारण महंगाई में लगातार बढ़ोतरी को देखा जा रहा है और कुछ सूचनाएं ऐसी भी मिली कि इसमें स्पेकुलेटिव एक्टिविटीज़ के अंदर काफ़ी बड़ी इजाफा हो रहा है। गौरतलब है कि sarson के अंदर और चने के अंदर ऑलरेडी ये रोक काफ़ी महीनों पहले से थी। अभी सोयाबीन और रिफाइंड सोया बगैर बासमती मूंग जैसी जो कमोडिटीज़ के ऊपर बैन किया गया है अगला वायदा बाज़ार, उसके लिए भी अहम पॉइंट ये, ये भी बनता है कि मूंग, गैर बासमती और गेहूं आदि के ऊपर कोई बड़ा वॉल्यूम एनसीडीएक्स के ऊपर नहीं था, उसके बावजूद भी इस पर रोक लगाई जा रही है। सोयाबीन के जो तेज़ी और मंदी की पूरी जिम्मेदारी भारतीय कारोबारी या किसानों की भी नहीं मानी जा सकती, क्योंकि सोयाबीन के भाव अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों की तर्ज में ऊंचे और नीचे होते हैं। गौरतलब है कि भारत अपनी आवश्यकताओं का मात्र 45% ही उत्पादन कर पाता है। लगभग 55% oil सीड एवं सोया oil भारत को आयात करना पड़ता है। अतः भारतीय मुद्रा की यानी भारतीय रुपए की अमेरिकी डॉलर के बना, के मुकाबले कमजोरी या सकारात्मक रुख भी इस बाज़ार को प्रभावित करता है। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों के अंदर सोयाबीन के भाव यदि बढ़ेंगे तो कोई भी ताकत बाज़ारों, भारतीय बाज़ारों के अंदर सोयाबीन के भाव या खाद्य तेलों के भाव को बढ़ने से रोकने में सक्षम नहीं हो पाएगी। सरकार सिर्फ एनसीडीएक्स के ऊपर रोक लगा सकती है, इंपोर्ट ड्यूटी यानी आयात शुल्क में कमी कर सकती है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर उसको भाव को नियंत्रण करना संभवतः ये संभव नहीं हो पाएगा। दोस्तों, आज एग्रो कमोडिटीज़ के अंदर गवार कॉम्प्लेक्स के अंदर यानी गवार सीड और गवार गम के अंदर तेज़ी की संभावनाएं बन रही हैं। इसके अतिरिक्त जीरा भी तेज़ी की ओर अग्रसर हो सकता है। मसाला पैक के अंदर धनिया भी तेज़ी की ओर अग्रसर हो सकता है। कोरिएंडर, गौरतलब है कि जीरे के ऊपर हमने आपको पहले भी अपडेट दिया था। इस बार जीरे का प्रमुख उत्पादक राज्य गुजरात के अंदर लगभग 35 से 40% जीरे की बुआई की में कमी की सूचनाएं मिल रही हैं। दोस्तों, जीरा एक प्रमुख मसाला पैक के अंदर एक आइटम है, एक कमोडिटी है जिसका इस्तेमाल पूरे भारतवर्ष के अंदर सबसे ज़्यादा हुआ करता है। धनिए के अंदर भी तेज़ी की संभावनाएं बन सकती हैं। कोरिएंडर के अंदर इसके ऊपर भी विशेष नज़र रखी जा सकती है। ये मुझे आश्चर्य नहीं होगा यदि सन 2022 के अंदर जीरा और धनिया के साथ साथ हल्दी भी ईयर ऑफ द कमोडिटीज़ के रूप में जानी जाए। गौरतलब है हमने आपको लाल मिर्च के अंदर तेज़ी की अग्रिम भविष्यवाणी भी दी थी, जो कि अक्षर सत्य साबित होती देखी जा रही है और लाल मिर्च के, के जो दाम हैं वो आसमान छू रहे हैं। दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण होता है कि अग्रिम विश्लेषण, क्योंकि तेजी में तेजी और मंदी में मंदी करने वाले तो लगभग सभी मार्केट विशेषज्ञ हो जाते हैं, लेकिन फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी आपको अग्रिम आगा, अग्रिम विश्लेषण, अग्रिम चेतावनी देती है तेजी या मंदी होने की, जो कि अक्षरशः सत्य साबित भी होती देखी गई है। तो दोस्तों, अब हम चर्चा करने वाले हैं share bazaar में क्या संभावना है। share bazaar के अंदर निफ्टी और बैंक निफ्टी ने कल ज़बरदस्त गिरावट दर्ज हुई। उम्मीद है कि सभी दर्शकों ने इसका भरपूर लाभ उठाया होगा। अब क्या सम, अब क्या संभावनाएं बन सकती हैं? कहा जाता है कि यदि आप मंदी में अच्छी क्वालिटी स्टॉक्स खरीदेंगे, धैर्य से खरीदेंगे, टुकड़ों में खरीदेंगे तो आप अक्सर जीत जाएंगे। मंदी में मंदी करेंगे, तेज़ी में तेज़ी करेंगे, दोनों जगह आपको परेशानियां हो सकती है। मंदी के अंदर जो अभी बाज़ारों के अंदर देखने वाली है और जो जो अभी तक नज़र आ रही है, उसमें महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि भारत के जो share bazaar जो हैं उसके अंदर लगातार बिकवाली जो की जा रही है वो एफआई यानी विदेशी संस्थागत निवेशकों के द्वारा की जा रही है। और ये भी गौरतलब है, पाँच साल में पहली बार दिसंबर में सबसे ख़राब share बाज़ारों को आ, के नती के जो आंकड़े नज़र आ रहे हैं और निवेशकों के लगभग सात लाख करोड़ रुपए डूब चुके हैं। इसमें ओमिक ओमाइक्रोन का खौफ भी एक शामिल है। पाँच साल में पहली बार दिसंबर शेयर निवेशकों के लिए सबसे ख़राब माना जा रहा है। इस दिसंबर में अब तक लगभग सात लाख करोड़ रुपए का नुकसान दर्ज हो चुका है। इसमें सबसे पहले यदि हम ऐतिहासिक देखें तो 2016 में निवेशकों को लगभग एक लाख करोड़ का नुकसान हुआ था। बाज़ारों में पहली बार चार महीनों में सबसे निचले स्तर पर बाज़ार पहुंच चुका है। इसमें ओमी ओमाइक्रोन के बढ़ता बढ़ता हुआ असर इसका माना जा रहा है और यूरोपीय देशों में फिर प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं। इससे निवेशकों का डर बढ़ रहा है और कई देशों में तो यात्रा की पाबंदियां भी लग चुकी हैं और हॉलैंड यानी नीदरलैंड के अंदर लॉकडाउन के बाद इसकी कई देशों में ऐसे हालात पैदा होने की संभावनाएं बन रही हैं। अभी बाज़ारों के अंदर यदि हम देखें तो तीन प्रमुख चिंताएं हैं। एक, व्यावसायिक गतिविधियां ठप होने के कारण बढ़ते ओमिक ओमाइक्रोन के संक्रमण से निवेशकों में व्यावसायिक गतिविधि ठप होने का डर फैल रहा है। यूरोप के कई देशों समेत भारत में भी ये तेज़ी से फैलने की सूचनाएं मिल रही हैं। दूसरा कारण, ब्याज दरों में बढ़ोतरी के संकेत। अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व ने मुद्रा स्फीति से लड़ने के लिए सन 2022 के अंत तक तीन बार ब्याज दरों में बढ़ोतरी के संकेत दिए हैं। ब्रिटेन, नॉर्वे और रूस के अंदर ऑलरेडी दर बढ़ चुकी है। भारत के में भी इसके बढ़ने के आसार या संभावना है।
मुनाफे की उम्मीद कम। दुनिया भर के विकसित अर्थव्यवस्थाओं के केंद्रीय बैंकों द्वारा नीतियों के सख्त करने से भारतीय बाजारों में भी उतने मुनाफे वाले नहीं रहेंगे, ऐसे विदेशी निवेशकों का मानना है। विदेशी निवेशक share bazaar से छब्बीस हज़ार करोड़ निकाल चक, निकाल चुके हैं। इससे भी छोटे निवेशकों के बीच में डर पैदा हो रहा है। गौरतलब है कि विदेशी संस्थागत निवेशक लगातार बाजारों से, यानी भारतीय share bazaar से अपना पैसा निकाल रहे हैं या मुनाफा वसूली कर रहे हैं। उसके मुकाबले घरेलू संस्थागत निवेशक उतनी मात्रा में खरीद नहीं कर पा रहे हैं। अन्यथा बाजारों में होता ये था कि जब विदेशी निवेशक मुनाफा वसूल करते थे तो निचले स्तर पर घरेलू संस्थागत निवेशक माल खरीद लेते थे और जब विदेश, घरेलू संस्थागत निवेशक माल बेचते थे तो विदेशी संस्थागत निवेशक बड़ी मात्रा में खरीद करते थे और इससे बाज़ारों के अंदर उतार चढ़ाव के साथ साथ में सकारात्मक रुख बनता था। लेकिन पिछले कई महीनों से विदेशी संस्थागत निवेशकों का मोह भारतीय शेयर बाज़ारों से लगातार कम मिलने की सूचना मिल रही है और वो लगातार इसके ऊपर बिकवाली कर रहे हैं और यही वजह है कि निफ्टी, बैंक निफ्टी और कुछ प्रमुख निवेश शेयर्स जिसमें विदेशी संस्थागत निवेशकों का बड़ा निवेश था, वो बाज़ारों में गिरावट दर्ज कर रहे हैं। इसमें रिलायंस हो, एचडीएफसी हो, एचडीएफसी बैंक हो, ये सभी प्रमुख हैं। तो लेकिन फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी इसमें क्या मत रखती है, फंडामेंटल एनालिसिस इसमें क्या मत रखता है, उस पर हम चर्चा करेंगे। देखिए, बाज़ारों के अंदर उतार और चढ़ाव आएगा, आता था, आता है और आता रहेगा, इसमें कोई दो राय या संशय नहीं है। लेकिन भारतीय अर्थव्यवस्था मजबूती की ओर अग्रसर है। भारतीय राजनीतिक गतिविधियां भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं, लेकिन वर्तमान स्थिति के अंदर भारत का जो सत्तारूढ़ राजनीतिक दल है उसके पास <clears throat> उसके पास क्लियर मेजोरिटी होने से किसी भी स्पष्ट नीति को पास करना, उसको लागू करने में पूर्ण सक्षम है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण होता है। गठबंधन की सरकारें जब होती हैं तो कोई भी नीति सही समय पे लागू होना और उसको पास होना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को यदि सुदृढ़ रखना है तो उसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण है राजनीतिक स्थिरता, जो कि भारत में है। नंबर तीन, सबसे जो महत्वपूर्ण है, भारत के पास प्राकृतिक संसाधन के अलावा कंज्यूमर मार्केट का सेकंड लार्जेस्ट वर्ल्ड मार्केट है, जो कि एक अच्छा साइन है। तीसरा, भारत को के पास सबसे अधिक युवा शक्ति है, जो कि किसी भी देश को तरक्की या प्रगति के और विकास के पथ पर आग, आगे ले जाने में सक्षम है।
कुल मिला के भारत की अर्थव्यवस्था बिल्कुल सुदृढ़ है, मजबूत है, इसमें हैरान परेशान घबराने की कोई बात नहीं है। जनवरी के सेकंड वीक के बाद कभी भी बाज़ारों के अंदर तेज तेज़ी का तूफान दोबारा आने की संभावना है। सबसे महत्वपूर्ण ये है, अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स यदि आप अभी निचले स्तर पर खरीदेंगे तो आप निश्चित रूप से आगे आने वाली तेज़ी के अंदर आप पूरा लाभ कमाएंगे। एक और महत्वपूर्ण बात, यदि आपको हज़ार शेयर खरीदने हैं तो उसको तीन बार तीन तीन सौ करके खरीदें, चार चार सौ खरीदें करें तो बेहतर रहेगा। इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर, ये सभी जानकारियाँ आपको फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी और फंडामेंटल एनालिसिस के संयुक्त प्रयासों से दी जा रही है। कोई भी व्यापारिक निर्णय लेने से पहले अपना स्वयं का विवेक, अध्ययन और अपने सलाहकार से भी सलाह कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का नफ़ा या नुकसान ना चैनल ना विशेषज्ञ का होगा, इसका विशेष ख्याल रखें। All the very best, good luck, happy trading.
झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।